Sri Maheshwari Times के सभी पाठकों, श्रोताओं को श्रद्धा गट्टानी उदयपुर का नमस्कार। बात हम सब की। सबसे बड़ा सुख निरोगी काया। इस पर आज हम एक बात समझते हैं कि एक बार एक रईस राजा था, उसके चार रानियाँ थी और चौथी रानी से वो सबसे ज़्यादा प्यार करता था। उसको सबसे ज़्यादा महँगे कपड़े, बेहतरीन खाना खिलाता था और वो जो मांगती थी वो उसको देता था। वो अपनी दूसरी पत्नी से भी बहुत प्यार करता था और उसके आसपास के राज्यों में उसका बखान करता था, मगर उसे डर था कि वो एक दिन किसी न किसी के लिए मेरे को छोड़ देगी। वो अपनी दूसरी पत्नी से भी प्यार करता था, वो उसकी हमराज थी और वो हमेशा सहानुभूति, इज्जत और धैर्य रखती थी। जब भी राजा को कोई भी परेशानी होती थी और उसे बताता था ताकि वो राज्य को, राजा को उसकी परेशानी हल करने में उसका हल बता सके। राजा की पहली पत्नी राजा की सबसे ज़्यादा वफादार थी और राज्य और उसकी दौलत बढ़ाने में वो बहुत मदद करती थी, मगर वो अपनी पहली पत्नी से प्यार नहीं करता था। एक बार राजा बीमार पड़ गया, उसको समझ आ गया कि उसके पास बहुत कम समय है, इसलिए उसने अपनी चौथी पत्नी से पूछा कि मैंने सबसे ज़्यादा प्यार तुमको दिया, सबसे बेहतरीन चीज़ों से तुम्हें नवाजा और सबसे ज़्यादा ध्यान भी तुम, तुम्हारा ही रखा। अब मैं जब मरने जा रहा हूँ तो क्या तुम मेरा साथ दोगी, क्या मेरे साथ चलोगी? तब चौथी पत्नी ने जवाब दिया, बिल्कुल नहीं। उसके बाद से राजा के दिल में जैसे छुरी लग गई, छुरी जैसे चुभ गई। अब दुखी राजा ने अपनी तीसरी पत्नी को बुलाया और सारी जिंदगी मैंने तुमसे प्यार किया, अब मैं जा रहा हूँ तो क्या तुम मेरा साथ दोगी? नहीं, ऐसा तीसरी पत्नी ने जवाब दिया, जिंदगी बहुत ही अच्छी है, जब तुम मरोगे तो मैं दोबारा शादी कर लूँगी। अब राजा का दिल तो बैठ ही गया, ठंडा पड़ गया। अब उसने दूसरी पत्नी को बुलाया और मैंने हमेशा ज़रूरत के वक्त तुमसे मदद मांगी, तुमने भी हमेशा मेरा साथ दिया, अब मैं मरूँगा तो क्या तुम मेरा साथ दोगी, मेरे साथ आओगी? माफ़ करना, इस बार मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकती, दूसरी पत्नी ने जवाब दिया, पर ज़्यादा से ज़्यादा मैं तुम्हें तुम्हारी कब्र तक छोड़ सकती हूँ। उसका जवाब बिजली की तरह राजा को लगा और वो बेहद ही दुखी हो गया। तभी आवाज़ आई, मैं आपके साथ चलूंगी, जहाँ भी आप जाएंगे मैं वहाँ चलूंगी। राजा ने नजरें घुमाई तो उसकी पहली पत्नी खड़ी थी, वो बेहद कमज़ोर थी क्योंकि वो खाना ही नहीं खाती थी। दुख से भरकर राजा ने कहा कि जब मेरे पास मौका था तब मैंने तुम्हारा बेहतर ध्यान रखना चाहिए था। दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमारी चौथी पत्नी हमारा शरीर है। हम चाहे इसे सजाने धजाने में कितना भी दिल लगाएं, मृत्यु के समय ये हमें छोड़ ही देगी। हमारी तीसरी पत्नी हमारी संपत्ति, दर्जा और दौलत है। जब हम मरते हैं तो ये औरों को ही मिलती है, हम इसको साथ नहीं लेके जाते हैं। और हमारी दूसरी पत्नी हमारा परिवार समीगण है, चाहे वो कितना भी हमारे साथ हो, ज़्यादा से ज़्यादा वो हमारे साथ शमशान तक ही जाएंगे, उसके आगे कोई नहीं जाएगा। हमारी पहली पत्नी हमारी आत्मा है, जो अक्सर दौलत और ताकत और अहंकार से सले बेध्यान हो जाती है, मगर हमारी आत्मा ही एक ऐसी है जो हम जहाँ जाएँगे वहाँ तक जाएगी। इसीलिए इसे उपजाएं, ताकतवर बनाएं और इसका आज से ही ध्यान रखें। यही दुनिया में आपके लिए सबसे बड़ा तोहफा है। इसलिए खुद का ध्यान रखें, खुद को सजाएं और खुद को ताकतवर बनाएं। आप सभी अपना और अपनों का ध्यान रखिए। जय श्री कृष्णा, जय महेश।